हेलो बच्चों, आज हम विभिन्न प्रकारों के वनों और वहां रहने वालों के बारे में जानेंगे। हम जलीय आवास के बारे में तो पढ़ ही चुके हैं। जलीय आवासों में समुद्री आवास जैसे कि समुद्र, महासागर व मीठे या ताज़े पानी के आवास जैसे कि झील, तालाब, नदियाँ आदि आते हैं। पृथ्वी के अधिकांश जीव जलीय आवास में ही रहते हैं, लेकिन मैदानिया या स्थलीय आवास में जीवन में बहुत विविधता होती है। स्थलीय आवास कई प्रकार के होते हैं। जंगली घास क्षेत्र, ठंडे बर्फीले पहाड़ी क्षेत्र, अत्यधिक गर्म और सूखे मरुस्थल और विभिन्न आवासों में रहने वाले प्राणी अपने आवास में कई तरह की परेशानियों का सामना करते हुए जीवन व्यतीत करते हैं। तो चलिए हम विभिन्न प्रकार के जंगलों के बारे में जानते हैं। जैसा कि हम जानते हैं कि जंगल एक बहुत बड़ा क्षेत्र है जिसमें कई प्रकार के जंगल होते हैं, लेकिन सभी जंगल एक समान नहीं होते हैं। ट्रॉपिकल रीजन यानी कि उष्ण कटिबंधीय क्षेत्र भूमध्य रेखा के पास होते हैं। यहाँ पर rainforest यानी कि वर्षा वन होते हैं। ये rainforest इसलिए कहलाते हैं क्योंकि यहाँ पर अत्यधिक वर्षा होती है, सालाना तकरीबन 200 सेंटीमीटर से भी ज़्यादा। यहाँ का मौसम बहुत गर्म और आर्द्र होता है। सामान्यतः तापमान 20 से 25 डिग्री सेल्सियस तक होता है। ये सदा हरे रहने वाले पेड़ों जैसे कि ऑर्किड फ्लावर्स से भरे रहते हैं। यहाँ तक कि कई तरह के जानवर भी पाए जाते हैं जैसे बंदर, गोरिल्ला, शेर, जैगुआर, कई रंग बिरंगे पक्षी जैसे कि मकाओ, तोते आदि भी रहते हैं। प्राणी अपने आप को rainforest आवास के अनुकूल कैसे बनाते हैं? क्योंकि ये तो वर्ष भर गर्म रहते हैं तथा आर्द्र भी होते हैं। rainforest में बहुत जानवर रहते हैं, इसलिए खतरा और भोजन के लिए प्रतिद्वंदता बहुत ज़्यादा होती है। कुछ प्राणी अपनी रक्षा के लिए कैमोफ्लेज का उपयोग करते हैं, यानी कि उनका आकार और रंग उन्हें अपने आसपास के माहौल में एक साथ दिखने में मदद करते हैं।
जैसे स्टिक इंसेक्ट एक लकड़ी की तरह बहुत पतला होता है, इसलिए इसे पेड़ की छाल के बीच में पहचानना बहुत मुश्किल होता है। लीफ इंसेक्ट पत्ती की तरह दिखाई देते हैं, इसलिए ये आसानी से पेड़ों में छुप जाते हैं। मांसाहारी भी कैमोफ्लेज का इस्तेमाल करते हैं, लेकिन ये इनका इस्तेमाल अपने शिकार को मारने के लिए या अपने शिकार को छुपाने के लिए करते हैं। जैसे शेर के शरीर पर धारियां होती हैं, जिससे वे आसानी से झाड़ियों के पीछे छुप सकते हैं। कुछ जीवों की खान-पान की आदतें भी भिन्न होती हैं। वे ऐसी चीजें खाते हैं जो दूसरे नहीं खा सकते हैं, जैसे तोतों की मजबूत मुड़ी हुई चोंच होती है, जिससे वे नट तोड़ सकते हैं। एंट ईटर्स एंट्स खाता है। चलिए अब जानते हैं कि पौधे किस तरह से rainforest habitat में अनुकूलन करते हैं। ऊंचे पेड़ की ऊपरी शाखाएं एक घने छतरी जैसे रूप में होती हैं। इसे हम कैनोपी भी कहते हैं। ये कैनोपी सूर्य के प्रकाश को जमीन तक नहीं पहुंचने देती, जिससे rainforest के तल या फ्लोर पर बहुत कम पौधे पनप पाते हैं। कुछ पौधे जैसे स्ट्रैंगलर, लियानास आदि सूर्य का प्रकाश पाने के लिए पास के पेड़ों पर चढ़ जाते हैं। इन वनों के पेड़ों की पत्तियों के सिरे नुकीले होते हैं ताकि बारिश का जो पानी है वो पत्तियों से आसानी से गिर सके। इस तरह के सिरों को ड्रिप टिप कहते हैं और इनकी ये विशेषता पत्तियों को सड़ने से बचाती है। आप जानते हैं दुनिया का सबसे बड़ा tropical rain forest Amazon rain forest है, जो कि दक्षिण अमेरिका के बीचों बीच स्थित है। कॉन्गो बेसिन का घना वन दुनिया में दूसरे नंबर का सबसे बड़ा ट्रॉपिकल rainforest है और ये अफ्रीका के बीचों बीच स्थित है। डेंट्री rainforest एक और rainforest है। ये ऑस्ट्रेलियन कॉन्टिनेंट का ट्रॉपिकल rainforest है जो सबसे बड़े अखंड भाग में फैला हुआ है। चलिए अब हम कुछ अन्य प्रकार के वनों के बारे में जानते हैं। पूर्वी उत्तरी अमेरिका, उत्तरी एशिया, पश्चिमी और मध्य यूरोप के वनों में पर्णपाती यानी कि डेसिडियस ट्रीज जैसे मेपल, ओक, एल्म आदि पाए जाते हैं।
यहाँ डेसिडियस ट्रीज क्यों होते हैं? सर्दियों में यहाँ का तापमान बहुत कम होता है। ये माइनस थर्टी डिग्रीज तक चला जाता है। पौधे वर्ष में एक बार सर्दियों में अपनी पत्तियाँ गिराते हैं ताकि उन पर बर्फ न जमा हो सके। सालाना वर्षा औसतन रहती है, यानी कि 200 सेंटीमीटर से कम होती है। इन वनों को शीतोष्ण वन यानी कि temperate forest कहते हैं। गर्मियों में सूर्य प्रकाश पाने के लिए पत्तियाँ चौड़ी होती हैं। चलिए अब temperate forest में पाए जाने वाले जानवरों के बारे में जानते हैं। Black bear, fox, mountain lion, bobcat, rabbit इत्यादि जानवर इन वनों में पाए जाते हैं। जानवर अपने आप को temperate forest के आवास के लिए कैसे अनुकूलित करते हैं, आइए देखते हैं। क्योंकि सर्दियों में तापमान बहुत नीचे चला जाता है, इसलिए कई जीव जैसे पक्षी यहाँ से गर्म स्थानों की ओर प्रवास कर जाते हैं। कई जानवर जैसे ब्लैक बेयर, हेजहॉग आदि कठोर मौसम से बचने के लिए शीतस्वापन यानी कि हाइबरनेट पर चले जाते हैं। क्योंकि सर्दियों में भोजन की भी बहुत कमी हो जाती है, इसलिए कुछ जानवर जैसे गिलहरी, चिपमंक आदि इंसानों की तरह अतिरिक्त भोजन जमा करके रख लेते हैं। चलिए अब हम एक और प्रकार के वन के बारे में जानते हैं। Canada, Russia, Scandinavia, China, Mongolia और नॉर्थ जापान में पाए जाने वाले ताइगा या बोरियल फॉरेस्ट बहुत ठंडे होते हैं। यहाँ पर गर्मियाँ कम और सर्दियों का मौसम बहुत लंबा होता है। यहाँ पर बारिश तो बहुत ही कम होती है, यानी कि सालाना केवल 40 से 100 सेंटीमीटर तक। Wolf, deer, rabbit, fox, bear, moose आदि जानवर यहाँ के निवासी होते हैं। ये जीव इतनी ठंड से अपने आप को कैसे बचाते होंगे? बहुत से जानवर मुख्यतः पक्षी गर्म स्थान की ओर प्रवास कर जाते हैं। वहीं पर कुछ जानवर जैसे कि भालू, शीतस्वापन में चले जाते हैं। कुछ जानवर जैसे खरगोश, लोमड़ी आदि, इनका सर्दियों में शरीर का जो फर या उनके जो बाल होते हैं ना, वो घने सफ़ेद रंग के हो जाते हैं। भूरे रंग का स्नो शू हेयर, जो कि एक प्रकार का खरगोश है, सर्दियों में सफ़ेद रंग का हो जाता है। ये सफ़ेद फर न ही केवल उन्हें सर्दियों से बचाता है, बल्कि कैमोफ्लाज में भी मदद करता है, यानी उनका सफ़ेद बर्फ में छुपना काफ़ी आसान हो जाता है। रोचक बात है ना बच्चों? आप जानते हैं टार्मिगन पक्षियों के भूरे पंख सर्दी में घने सफ़ेद पंख में बदल जाते हैं। और यहाँ तक के पौधे, आमतौर पर यहाँ पाए जाने वाले पौधे जैसे पाइन, कॉनिफर, फर, स्पर्स आदि सदाबहार होते हैं। यहाँ पर पाए जाने वाले पेड़ों का आकार कोनिकल होता है और उनकी पत्तियां नुकीली सुई की तरह होती है। पेड़ों का कोन शेप में होना और उनकी नीडल जैसी यानी कि सुई जैसी आकार की पत्तियां होना, ये बर्फ को पेड़ पर जमने नहीं देती है। taiga forest के पेड़ temperate forest के पेड़ों की तरह सर्दियों में पत्तियां नहीं गिराते हैं। फिर बर्फीली सर्दियों में बगैर पत्तियां गिराए ये पौधे कैसे रह पाते होंगे? सबसे पहले पेड़ अपनी पत्तियां क्यों नहीं गिराते हैं, आप जानते हैं? मिट्टी में खनिज तत्वों की कमी होती है, इसलिए पेड़ पत्तियां नहीं गिरा के बड़ी मात्रा में ऊर्जा बचाते हैं, क्योंकि नई पत्तियों को उगाने के लिए भी तो बहुत सारे पोषण की आवश्यकता होती है ना। इसके अतिरिक्त सर्दियों में जमीन पर बर्फ जमा हो जाती है, जिससे पेड़ों की जड़ों को पानी नहीं मिल पाता। सुई के समान नुकीली पत्तियां वाष्पोत्सर्जन के दौरान पानी के हास्य को रोक सकती हैं। तो जैसा कि हमने देखा, वन आवास भी हर जगह समान नहीं होते और जीव विभिन्न वनों के वातावरण के अनुसार अलग-अलग तरह से अपना अनुकूलन करते हैं। के लिए बस इतना ही बच्चों, फिर मिलेंगे। Bye bye.